Everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank YouTube channel. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank YouTube channel पर। आज इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं हम आपके टॉप 20 MCQs of Indian Economy. ठीक है, आपकी इकोनॉमी के 20 अच्छे वाले क्वेश्चंस, बेस्ट वाले जो होते हैं वो हम लोग इस वीडियो सेशन में आपको कवर करवाएंगे आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, आपके सिलेबस में आपको पता है Indian Economy का पोर्शन भी दे रखा है। ठीक है, आफ्टर लेक्चर इसका भी मैं आपको पीपीटी विद एक्सप्लेनेशन और एनोटेशन के साथ Telegram चैनल पे डाल दूंगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड करके रिवाइज कर सकते हैं। ठीक है भाई, चलो आ जाओ स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन। पहला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, आम आदमी बीमा योजना, ठीक है, वॉज लॉन्च्ड ऑन। आम आदमी बीमा योजना कब लॉन्च की गई थी आपसे पूछा गया है। नवंबर 14 2011, मार्च 5 2009, मार्च 10 2008 या फिर अक्टूबर 2 2007। पहली चीज़ आपको आम आदमी बीमा योजना का पता क्या होना चाहिए भाई, ये है क्या ये चीज़। ठीक है, ये क्या है, एक सोशल सिक्योरिटी स्कीम थी। क्या है, social security scheme. Okay, social security scheme, ये आपको याद रखना है। क्लियर। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आपको इसकी क्या याद रखनी है कि भाई टारगेट क्या था इसका, ये टारगेटेड ऑडियंस की कौन सी थी इस स्कीम की। ठीक है, टारगेट क्या था भाई इसका, targeted towards low income, okay, low income families, okay, low income families of India. Clear, ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। जो आपकी लॉन्च हुई थी कब भाई, that is on second of October, okay, 2007, okay, 2007, 2 अक्टूबर 2007 को ये लॉन्च हुई थी। तो आपका ऑप्शन डी हो जाएगा भाई यहाँ पे करेक्ट आंसर। ठीक है, चलिए आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Planning Commission, okay, constituted a high level committee for financial sector reforms in August 2007 under the chairmanship of. देखो अब कमेटी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्लियर, ये याद रखना, कमेटीज और कमीशन से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको पता है। अब जो ये प्लानिंग कमीशन है, ये क्वेश्चन मैंने जानबूझ के डाला था क्योंकि अभी कमेंट में बहुत सारे बोलेंगे सर प्लानिंग कमीशन तो अब है ही नहीं। यस भाई, I know, planning commission को रिप्लेस कर दिया था हमने किसके साथ भाई, हमारा नीति आयोग के साथ। क्लियर, नीति आयोग, ठीक है, याद रखना है आपने ये। आ, चलो पहले ये क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, फिर आपको नीति आयोग के बारे में भी थोड़ा बहुत ओवरव्यू दे देंगे। यस, के वी कामत, रघुराम राजन, बिमल जलान या नन ऑफ these, कौन सी कमेटी बिठाई गई थी भाई? ये एक फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म था। क्लियर, याद रखना है आपने, फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म, ठीक है, वो कमेटी आपकी बिठा बिठाई गई थी अंडर the chairmanship of, ये आपको याद रखनी है, that is Raghuram Rajan. Okay, option B. Clear, Raghuram Rajan. तो ये किसके लिए था कि भाई next generation financial sector reforms जो इंडिया की, उसको हम लोग कैसे बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, तो ये थे रघुराम राजन नीति आयोग। अब जो बन गया है हमारा, किसको रिप्लेस करके भाई, that is हमारा प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके हमने क्या बनाया है अब हमारा नीति आयोग। मेन इंपॉर्टेंट थिंग जो आपको नीति आयोग के बारे में याद रखना है भाई, वो आपका क्या आ जाता है कि नीति आयोग हमारा एक क्या है, ये एक थिंक टैंक है, ये आपको याद रखना है। प्लस नीति आयोग का दो हब्स हैं, ठीक है, टू हब्स हैं जिनको हार्ट माना जाता है। क्लियर, क्या माना जाता है? हार्ट ऑफ नीति आयोग, ठीक है, हार्ट ऑफ नीति आयोग माना जाता है। दो हब्स हैं, कौन कौन से दो हब्स हैं? एक हब आपका आ जाता है team India, okay, team India hub, okay. Next आपके पास आ जाता है second one is knowledge and innovation hub, okay, knowledge and innovation hub. ये दोनों आपने याद रखना है, आपको स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। ये आपके हार्ट हैं किसके? नीति आयोग के। नॉलेज, जो आपका नॉलेज एंड इनोवेशन हब है आपका, that is I की एच, ये आपका डायनामिक वेब पोर्टल किसके द्वारा रन करवाया जाता है भाई? नीति आयोग के द्वारा। क्या है ये? डायनामिक वेब पोर्टल, ये आपको याद रखना है रिगार्डिंग, ये आपका ये, ये इस पे है भाई, ये मैंने गलती से इंडिया टीम में लगा दिया, ओके, ये आपको याद रखना है। वेब पोर्टल है ये आपका नॉलेज एंड इनोवेशन हब, जो को, आ, किसके द्वारा करवाया जाता है आपका? नीति आयोग के द्वारा, जो आपका सर्व करता है एज अ रिपोजिटरी और storing disseminating best practices around the country. Next आपके पास है टीम इंडिया हब, ये आपका स्टेट और सेंटर का कोऑर्डिनेशन देखता है, ठीक, स्टेट और सेंटर की कोऑर्डिनेशन देखता है, ये भी आपको याद रखना है रिगार्डिंग नीति आयोग। आपको पता है नीति आयोग के चेयरमैन कौन होते हैं? हमारे प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर आज की डेट में नरेंद्र मोदी जी हैं। वाइस चेयरमैन की बात करें तो वो हमारे आज की डेट में कौन है? राजीव कुमार जी, ठीक है। एक्स ऑफिशियल मेंबर कितने होते हैं इसके? चार होते हैं। पार्ट टाइम मेंबर कितने होते हैं? दो होते हैं। ये आपको याद रखना है रिगार्डिंग नीति आयोग, ठीक है। चलें बढ़े अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अच्छा हाँ, नीति आयोग की बात हो रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दें कि भाई नीति, नीति आयोग की फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। आपको पता है भाई नीति आयोग की फुल फॉर्म कितनी इंपॉर्टेंट है। यस, अभी मैं हाँ वाइस चेयरमैन आपको बता रहा था मैं, वाइस चेयरमैन, ठीक है, नीति आयोग के ये अब चेंज हो गए हैं कब? मई 2022 से, ठीक है। तो अब कौन है करंट चेयरमैन ऑफ नीति आयोग? आपको याद रखना है सुमन बेरी, ओके, सुमन बेरी, ये नाम आपने याद रखना है। ये करंट चेयरमैन है आपके, एक मई 2022 से लेके अभी तक यही चल रहे हैं, ठीक है भाई। ये एक इकोनॉमिस्ट हैं, इन्होंने डॉक्टर राजीव कुमार को सक्सीड किया है, ठीक है, वो पिछले थे, ठीक है, याद रखना है आपने सुमन बेरी। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे भाई। Yes, who gave the call for evergreen revolution? Evergreen revolution के लिए कॉल किसने की थी? M N Swaminathan, Verghese Kurien, Tribhuvan Patel, H M Dalal. Yes, किसने दी थी कॉल आपकी, आ, किसके लिए? Green revolution, that is evergreen revolution.
यस, पहली चीज़ आपको पता होना चाहिए, आपको जो ग्रीन रेवोल्यूशन है वो थी किसके लिए, आपकी फूड ग्रेन्स के लिए, ठीक है, फूड ग्रेन्स के लिए थी, ठीक है, ओके। इसमें हम लोगों ने क्या किया था, high yield varieties of seeds का यूज़ किया था, जो आपकी क्या हानिकारक नहीं होती हैं, वो वाली सीड्स हमने इसमें यूज़ करी थी, ठीक है। तो फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन किसको कहते हैं, एम एस स्वामीनाथन। तो इन्होंने ही कॉल दी थी एवरग्रीन रेवोल्यूशन, ये आपको याद रखना है। तो कुछ इंपॉर्टेंट रेवोल्यूशंस जो आपको पूछी जाती हैं आपको याद रखना है। ग्रीन तो हो गई आपकी, दस नेक्स्ट आपकी ब्लैक रेवोल्यूशन, ठीक है, ये आपकी पेट्रोलियम से रिलेटेड है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास है ब्लू रेवोल्यूशन, ब्लू रेवोल्यूशन आपकी फिशरीज से रिलेटेड है, क्लियर। नेक्स्ट आपके पास जो है brown revolution, okay, brown revolution जो आपकी आ जाती है ये लेदर, ओके, याद रखना है आपने, ये लेदर के रिलेटेड है। आ, उसके बाद हाँ leather and cocoa, cocoa production, ये भी आपको याद रखना है ब्राउन रेवोल्यूशन में। नेक्स्ट आपके पास आता है गोल्डन रेवोल्यूशन, ठीक है, गोल्डन रेवोल्यूशन किसके लिए थी, इंपॉर्टेंट वन, फ्रूट्स और आपकी हॉर्टिकल्चर प्लस हनी, ठीक है, फ्रूट्स हॉर्टिकल्चर प्लस हनी के लिए। तो ये कौन सी थी, गोल्डन रेवोल्यूशन। प्लस मैं आपसे अगर बात करूं ग्रे रेवोल्यूशन की, ठीक है, ग्रे रेवोल्यूशन किसके लिए था हमारा भाई, दैट इज फर्टिलाइजर्स के लिए, क्लियर, ये आपने याद रखना है, फर्टिलाइजर्स। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आपसे, हाँ, पिंक रेवोल्यूशन आ जाता है आपके पास, उसके बाद रेड रेवोल्यूशन आ जाता है आपके पास, ठीक है। पिंक रेवोल्यूशन आपका किसके लिए था भाई, ऑनियन प्रोडक्शन के लिए, क्लियर, ऑनियन प्रोडक्शन के लिए आपकी पिंक रेवोल्यूशन थी, plus onion plus prawns, okay, prawns, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट रेड हम देखें तो meat and tomato, meat and tomato, ये इसके लिए थी आपकी रेड रेवोल्यूशन। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें, हाँ, वाइट रेवोल्यूशन वर्गीज कुरियन से आपको याद रखनी है, ये वाइट रेवोल्यूशन आपकी मिल्क, ओके, ये आपको याद रखना है भाई, ठीक है। तो इतना काफ़ी है भाई, अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलो, open market operations is a part of, open market operation जो है ये आपका किसका पार्ट है, ये आपसे पूछा गया है भाई। Yes, credit policy, debit policy, deposit policy या नन ऑफ दीज। यस बताइए। देखो भाई, ओपन मार्केट ऑपरेशन आपकी जो ये जो पॉलिसी है ये बेसिकली यूज किस लिए होती है, to regulate the money supply, ठीक है, रेगुलेट करने के लिए किसको भाई, आपकी जो मनी सप्लाई होती है, ये पॉइंट आपने याद रखना है, मनी सप्लाई को रेगुलेट करने के लिए, ठीक है, ये आपने पहली चीज़ याद रखनी है। मनी सप्लाई कहाँ पे, आपने इकोनॉमी में, सिंपल सी बात है, ये तो कहीं और करेंगे नहीं हम, ठीक है। तो अब इकोनॉमी में भी इसके दो फंक्शंस होते हैं, आपके मार्केट इकोनॉमी में के दो फंक्शंस होते हैं। एक आपके पास दो टाइप्स हो जाते हैं ओपन मार्केट के, एक आपके पास आता है कॉन्ट्रैक्शनरी ओपन मार्केट ऑपरेशन, ठीक है, कॉन्ट्रैक्शनरी याद रखना है आपने ये contractionary open market operation, open market operation. Clear. Second आ जाता है आपके पास expansionary, expansionary open market operation. ये दो प्रकार के आपके पास आ जाते हैं फर्दर इसके टाइप। अब कॉन्ट्रैक्शनरी ओपन मार्केट ऑपरेशन कौन सा होता है? कॉन्ट्रैक्शनरी फंक्शन जो होता है हमारा, इसमें हम लोग क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं। क्या रिड्यूस करते हैं? मनी सप्लाई, ठीक है, मनी सप्लाई को हम क्या करते हैं, रिड्यूस करते हैं। और जो आपका एक्सपेंशनरी है इसमें क्या करते हैं भाई हम लोग, एक्सपेंशनरी में ईज कर देते हैं। ईज मतलब कि हम लोग रिड्यूस नहीं करते, जैसा है वैसा नॉर्मल चलने देते हैं। आप इसको ऐसा बोल सकते हैं, इंक्रीज कर देते हैं मनी फ्लो को आपकी इकोनॉमी के अंदर। Contractionary open market operation, expansionary open market operation आपको दोनों याद रखने हैं, ठीक है, ये चीज़ आपको याद रखनी है। और अगर हम लोग बात करें, अब जो मेन पॉइंट है यहाँ पे, ओपन मार्केट ऑपरेशन का काम क्या होता है, मेन वर्क क्या होता है इसका, तो मेन वर्क क्या होता है भाई याद रखना है, selling and selling and buying, selling and buying of government securities. Clear, ये आपको याद रखना है। गवर्नमेंट सिक्योरिटीज को खरीदना और बेचना किसका काम है आपका, ये आपका ओपन मार्केट ऑपरेशन का काम है। तो ये आपकी क्या कौन सी पॉलिसी है, अब आप लोग बता दोगे भाई आराम से, अब बताइए मुझे। यस, तो ये भाई क्रेडिट पॉलिसी होती है, ठीक है, क्लियर। ये सभी चीजें आपको याद रखनी है रिगार्डिंग ओपन मार्केट ऑपरेशन। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। Income tax in India was introduced by, income tax India में किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? विलियम जॉन्स के द्वारा, जेम्स विल्सन के द्वारा, निकोलस काल्डोर के द्वारा या महावीर त्यागी जी के द्वारा? यस, अगर हम लोग बात करें इनकम टैक्स की इंडिया में तो थोड़ा सा हिस्ट्री को देख लेते हैं। नाइनटीन्थ सेंचुरी थी हमारे पास, कौन सी नाइनटीन्थ सेंचुरी थी? यहाँ पे क्या होता है, ब्रिटिश अपना रूल एस्टेब्लिश करते हैं, ठीक है, ब्रिटिश आगे नाइनटीन सेंचुरी में हो गई। उसके बाद एक म्यूटनी होती है, ठीक है, म्यूटनी कब की भाई? 1857 की। क्लियर, सबको पता है इसके बारे में। जब ये हुई तो अब फाइनेंशियल क्राइसिस देखे ब्रिटिशर्स को क्या लगा यहाँ पे कि भाई ब्रिटिश ने देखा यार हमें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, फाइनेंशियल क्राइसिस आ रहे हैं। क्लियर, फाइनेंशियल क्राइसिस आ रहे हैं। अब इन्होंने क्या किया, एक पॉलिसी लाई। क्या लाई? एक पॉलिसी लाई जिस एक्ट के अंदर, ठीक है, जिसके अंदर उन्होंने को बोला भाई हमारी जो ट्रेजरी है उसको अब फिलअप करना पड़ेगा, टू फिलअप ट्रेजरी, ठीक है। इन्होंने क्या लाया, एक इनकम टैक्स एक्ट लाया। क्या लाया? इनकम टैक्स एक्ट लाया, ठीक है, इनकम टैक्स एक्ट लाया। कौन से साल का लाया आपका भाई ये? 1860। क्लियर, ये आपको याद रखना है। तो उस टाइम का जो पहला फाइनेंस मिनिस्टर बना जिसने ये पॉलिसी लाई, वो फर्स्ट ब्रिटिश इंडिया का फाइनेंस मिनिस्टर था, ठीक है, First British India, British India का फाइनेंस मिनिस्टर भी था ये। ओके, ये भी आपको याद रखना है। तो क्या नाम था उस बंदे का भाई, किसने इंट्रोड्यूस करा था? बहुत इजी क्वेश्चन था ये, that is James Wilson. Okay, James Wilson, clear, नाम आपको याद रखना है, यहाँ मैं लिख भी देता हूँ, that is James Wilson. Okay, clear है, याद रहेगा, ऐसे आपने कनेक्ट करके पढ़ना है, ठीक है। इकोनॉमी को कैसे मैंने हिस्ट्री से रिलेट किया, ऐसे ही पढ़ोगे तो आप कभी नहीं भूलने वाले। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। During which five year plan was the phase of heavy industrialisation initiated? हमारा इंडस्ट्रियलाइजेशन कौन से फाइव ईयर प्लान में किया गया था, ये आपसे पूछा गया है। Second five year plan, first five year plan, third five year plan या fourth five year plan. Yes, किस फाइव ईयर प्लान में हमने हैवी इंडस्ट्रीज के ऊपर फोकस करा था, तो वो था हमारा भाई कौन सा, second five year plan. Clear, ये आपको पॉइंट याद रखना है, सेकंड फाइव ईयर प्लान, ठीक है। हमारी हाईएस्ट प्रायोरिटी किस पे थी, इंडस्ट्रियल सेक्टर पे, और इस प्लान को ही हम लोग क्या कहते हैं, याद रखना है आपने, महानोलोबीज मॉडल, महा महलनोलोबीज, ओके, नलोबीज मॉडल, ये भी आपको याद रखना है। आपसे पूछा जा सकता है कौन से फाइव ईयर प्लान को हम लोग महलनोलोबीज मॉडल कहते हैं। तो महलनोलोबीज मॉडल है क्या चीज़, इसका मीनिंग होता क्या है भाई, ये मतलब कि कुछ भी नहीं है, सिंपल है कि इसका जो टास्क होता है वो क्या है, कैपिटल गुड्स इंडस्ट्री और लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज को हम लोगों ने क्रिएट करना है। किसके लिए भाई, हमारी इकोनॉमी को स्ट्रांग करने के लिए, ठीक है, इकोनॉमी को स्ट्रांग करने के लिए, बूस्ट करने के लिए। तो वो था हमारा महालनबी मॉडल। तो वो ये हमारा था कौन सा, ये फर्स्ट नहीं, second five year plan. Okay, second five year plan आपको याद रखना है भाई, ठीक है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आ जाओ। Mid day meal scheme was launched on, mid day meal scheme के बारे में आपसे पूछा गया कि कब लॉन्च की गई थी। Yes, mid day meal scheme कब लॉन्च करी गई थी, हाँ जी बताइए। तो national programme of mid day meal schools में जो हमने लॉन्च किया था, किसके लिए किया गया था ये भाई आपका क्या हो सके, टू इनहेंस द इनरोलमेंट, बच्चों का इनरोलमेंट बढ़े, क्योंकि खाना मिलेगा तो बच्चे स्कूल आएंगे, इनरोलमेंट के साथ अटेंडेंस भी बढ़े, जो बच्चे नहीं आ रहे थे वो खाने का सुन के स्कूल आना शुरू कर दें, प्लस न्यूट्रिशनल वैल्यूज़, ठीक है, न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ जो हैं वो भी बच्चों की बढ़नी चाहिए, ठीक है। तो ये था हमारा क्या भाई, that is mid day meal scheme, ठीक है। ये सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम थी, national programme of nutritional support of primary education, जिसको आप लोग क्या कहते हैं, N P N S P E, ठीक है, क्लियर, याद रखना है आपने, that is national programme of nutritional support for primary education जो आपकी लॉन्च करी गई थी कब भाई, आपको याद रखना है भाई 15 अगस्त को, ठीक है, फिफ्टींथ ऑफ अगस्त 1995 को, क्लियर, ठीक है, याद रखना है फिफ्टींथ अगस्त 1995 को ये लॉन्च करी गई थी mid day meal scheme, clear. चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Who is responsible for establishing and maintaining a sound and efficient accounting and financial reporting system in India? तो सभी को पता है भाई ये हमारा कौन होता है भाई, Controller and General of Accounts, ठीक है, कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स, तो ये आपका CGA, clear, option A हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, बाकी हमें देखने की जरूरत ही नहीं है भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपके, Securities and Exchange Board of India that is SEBI was established on, SEBI आपका कब एस्टेब्लिश हुआ था ये आपसे पूछा गया है भाई। Yes, Security and Exchange Board of India कहाँ ये कब हुआ था आपका, तो ये पहली चीज आपको पता होना चाहिए, क्या करता है, रेगुलेट करता है, क्या करता है, रेगुलेट करता है, क्या रेगुलेट करता है भाई मेरे ये, तो ये रेगुलेट करता है आपकी सिक्योरिटीज, क्लियर, आपकी जो सिक्योरिटीज हैं, ठीक है, आ, इंडिया में, क्लियर, इंडियन मार्केट में आपकी जितनी भी सिक्योरिटीज हैं जो ओन्ड की जाएं, क्या owned by government of India, तो उनको रेगुलेट करता है कौन हमारा, दैट इज सेबी। इसको एस्टेब्लिश कब किया गया था आपको याद रखना है 12 अप्रैल को, ठीक है, एस्टेब्लिश कब किया गया था ये, दैट इज 12 अप्रैल, अगर साल की बात करें तो 1988, ठीक है, 12 अप्रैल 1988 को एस्टेब्लिश किया गया था। स्टेट्यूटरी पावर्स इसको कब मिले थे ये भी आपको याद रखना है, 30 जनवरी को, ठीक है, स्टेट्यूटरी पावर, स्टेट्यूटरी पावर इसको कब मिले थे ये भी आपको याद रखना है भाई, that is thirtieth of Jan nineteen, nineteen ninety two, ठीक है, किस एक्ट के अकॉर्डिंग मिली थी, SEBI act, okay, SEBI act of nineteen ninety two, clear, nineteen ninety two का जो सेबी एक्ट है उस एक्ट के अकॉर्डिंग इसको स्टैट्यूटरी स्टेटस मिला था 30 जनवरी 1992 को, एस्टेब्लिश हुई थी ये 12 अप्रैल 1988 को। ये क्या है, ये रेगुलेट करती है सेबी क्या सिक्योरिटीज जो आपकी गवर्नमेंट के द्वारा ऑन की जाती हैं, तो ऑप्शन ए हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर, 12 अप्रैल 1988 आपसे पूछा गया था एस्टेब्लिशमेंट इसकी, क्लियर। चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Ministry and Programme Implementation as an independent ministry came into existence on. Yes, the ministry and program implementation, implementation as an independent ministry come in existence, कब आई थी आप एग्जिस्टेंस में ये? क्वेश्चन 10, Yes, ministry and programme implementation, ये कौन सी मिनिस्ट्री आपको पहले पता होनी चाहिए भाई, ministry, ministry of statistic, okay, ministry of statistics, statistics and programme, okay. ये मिनिस्ट्री आपसे पूछा गया है कि कब एग्जिस्टेंस में आई थी एज अ इंडिपेंडेंट मिनिस्ट्री, तो वो आई थी आपकी fifteenth of October 1999। Clear, ये पॉइंट आपको याद रखना है। किस किस का मर्जर हुआ था इसमें, ठीक है, मर्जर हुई थी ये, ठीक है, तो मर्जर आपको याद रखना है किस किस का मर्जर था आपका। एक तो था आपका डिपार्टमेंट ऑफ स्टैटिस्टिक्स, ठीक है, डिपार्टमेंट ऑफ स्टैटिस्टिक्स प्लस दूसरी थी आपके department of programme implementation, okay, department of programme implementation, ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। इन दोनों के मर्जर से आपकी ministry of statistics and, uh, programme implementation existence में आई थी एज अ इंडिपेंडेंट मिनिस्ट्री का 15 अक्टूबर 1999 को। क्लियर, चलो आ जाओ भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Which country did India's comprehensive economic partnership, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, एग्रीमेंट जो था वो, अ, अगस्त 1 2011 को हमने किसके साथ as a comprehension economic, uh, partnership sign किया था? अ, साउथ कोरिया, चाइना, ताइवान या जापान? यस, तो भाई ये हमने साइन किया था जापान के साथ। क्लियर, ये आपको याद रखना है किसके साथ हुआ था, जापान के साथ हुआ था। कब हुआ था ये आपको अभी मैंने डेट बता दी है, ठीक है, बट ये चीज़ याद रखना साइन कब हुआ था, ठीक है, यहाँ पे, अ, इन्होंने क्या बोला है, अ, इफेक्ट में कब आया था, ये इफेक्ट याद रखना 1 अगस्त 2011 को इफेक्ट में आया था। बट अगर हम लोग बात करें ये साइन कब हुआ था, ये हुआ था सिक्सटीन्थ ऑफ फेब 2011, ठीक है, ये डेट आपने याद रखनी है। और, अ, इफेक्ट में कब आया था ये हमने अभी ऊपर देख ही लिया, ठीक है, कब आया था, that is अगस्त 1 2011, ठीक है, 2011, अगस्त 1 2011 को ये इम्प्लीमेंटेशन में आया था। तो ये हमारा किसके साथ था, सेपास, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, CEPA, comprehensive economic partnership agreement. Clear है, चलो आ जाओ भाई। National Food for Work program aimed at intensifying the generation of supplementary wage employment was launched in. Yes, National Food and Work Programme जिसका एम था आपका इंटेंसिफाई करना जनरेशन की सप्लीमेंट्री वेज एम्प्लॉयमेंट को, वो कब लॉन्च हुआ था? 2004 अक्टूबर, सितंबर 2003, नवंबर 2004, जनवरी 2004।
देखो भाई, national food for work programme NFWP, ठीक है, ये जो आपका प्रोग्राम था ये लॉन्च किया गया था कब? नवंबर, ठीक है, 2004 को। इंपॉर्टेंट है, याद रखना है ये। अब कहां पे किया था ये आपको याद रखना है, 150, ओके, 150 मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स में, ओके, 150 मोस्ट बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट्स में ये लॉन्च किया गया था प्रोग्राम, ठीक है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? इंटेंसिफाई करना जनरेशन की सप्लीमेंट्री वेज एम्प्लॉयमेंट के लिए। क्लियर, ये आपको अभी ऊपर क्वेश्चन में पता चल ही गया था, वेज एम्प्लॉयमेंट। क्लियर, ये पॉइंट आपको याद रखना है। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा भाई? ऑप्शन सी, ठीक है। चलो बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। Money order system, yes important question है। In India was introduced in the year, money order system India में किस साल इंट्रोड्यूस किया गया था ये आपसे पूछा गया है। अ, 1999, नेक्स्ट वन इज 1980, 1980, अ, 82 या 1904। यस, मनी ऑर्डर सिस्टम कब लॉन्च किया गया था? तो भाई इंट्रोड्यूस किया गया था इंडिया में 1980 में। क्लियर, याद रखना है आपने ये। क्लियर है। मनी ऑर्डर सिस्टम इश्यू किया गया था आपका किसके द्वारा? पोस्ट ऑफिस के द्वारा। क्लियर, ये भी आपको याद रखना है, पोस्ट ऑफिस के द्वारा, ठीक है। अगर हम लोग बात करें, ठीक है, अ, मनी ऑर्डर फर्स्ट टाइम कहाँ किसने लॉन्च किया था, तो वो किसने लॉन्च करा था? ब्रिटेन ने। ठीक है, ब्रिटेन की एक प्राइवेट फर्म थी, उसने कब किया था इसने लॉन्च भाई? 1792 में। ओके, ये भी आपको याद रखना है। और ये आपका मोस्ट ट्रस्टेड मेथड है देन चेक, ठीक है, मोस्ट ट्रस्टेड देन चेक, जो आपका चेक होता है उससे ज्यादा ट्रस्टेड है ये मेथड आपका। क्लियर, ये भी आपको याद रखना है। तो नाइनटीन, एटीन एटी आपका आ गया फर्स्ट, ठीक है। <clears throat> चलो जी, next question, in the world, ठीक है, in terms of railway network system India ranks, railway network system की अगर बात करें तो इंडिया का क्या रैंक है रेलवेज में? यस बताइए भाई, अ, सेकंड है, फर्स्ट है, फोर्थ है या थर्ड है? यस, तो वन बाय वन डिस्कस ही कर लेते हैं भाई। अ, सेकंड की अगर बात कर रहे हैं तो सेकंड पे है हमारा, हमारा तो नहीं भाई, चाइना, ठीक है, चाइना आ गया सेकंड पे। फर्स्ट की बात करें तो फर्स्ट पे आपको पता है भाई यूएस, ठीक है। फोर्थ की बात करें, फोर्थ पे है कौन? हमारा प्यारा भारत, ठीक है। तो ये तो फिलहाल आपका हो गया आंसर, टिक कर लो। थर्ड की बात करें तो थर्ड पे कौन है भाई? ये थर्ड पे आपका आ जाता है रशिया, क्लियर? ये आपको सारी चीज़ें याद करनी है, याद रखनी है। क्लियर? अब अगर आपसे पूछा जाए कि इनकी कितनी कितनी लेंथ है रेलवे नेटवर्क की, जो इतने इतने लार्जेस्ट हैं भाई, तो कुछ लेंथ भी तो होगा ना। तो अगर हम लोग बात करें यूएसए जो है अपना फर्स्ट नंबर पे, यूएसए की आपको देखने को मिलती है कितनी किलोमीटर्स, ठीक है, दो लाख पचास हजार किलोमीटर्स, दैट इज अप्रॉक्स ढाई लाख, ठीक है। चाइना जो आती है आपके सेकंड पे, ये है एक लाख चौबीस हजार, ठीक है, एक लाख चौबीस हजार किलोमीटर, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास थर्ड, थर्ड पे आ जाता है अपने पास रशिया। अगर रशिया की बात करें तो ये है eighty six thousand kilometre rail network, ठीक है। हमारे इंडिया की बात करें, अगर हमारे प्यारे भारत की बात करें तो sixty eight thousand five hundred and twenty five kilometres की लेंथ है हमारी इंडियन रेलवे की। तो इस लेंथ के साथ हमारा नेटवर्क हो जाता है fourth largest railway network of India, ठीक है। ये फोर्थ है जो आपका मैनेज्ड किसके द्वारा है, स्टेट ओन्ड इंडियन रेलवेज के द्वारा मैनेज किया जाता है। तो आज की डेट में अगर इंडियन रेलवेज नेटवर्क की बात करें हम लोग, हमारे यहाँ पे one point three three one million employees हैं रेलवेज में। क्लियर? ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलो भाई चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। In India the term black revolution is associated with which of the following? Yes, अभी हमने डिस्कस करे भाई अच्छे से। ब्लैक रेवोल्यूशन ऊपर मैंने आपको सारे बताए थे। Self dependence in production of coal, nurturing the black soil, self dependence on production of petroleum and crude oil, self dependence in production of black cooperation. Yes, तो भाई ये आपका क्या था, ऑप्शन सी। अभी मैंने आपको पेट्रोलियम का बता रखा था ऊपर, पेट्रोलियम क्रूड ऑयल की प्रोडक्शन में सेल्फ डिपेंडेंस बनना है तो ब्लैक रेवोल्यूशन हमने लाया था, ठीक है। ओरिजिनली फाउंड जो होता है आपका ब्लैक कलर में, हम लोग इसको ब्लैक गोल्ड भी कहते हैं। क्लियर? क्या कहते हैं? ब्लैक गोल्ड। ये भी आपको याद रखना है, पेट्रोलियम को ब्लैक गोल्ड, और इसकी प्रोडक्शन को हम लोगों ने इंक्रीज करना है। दैट्स वाई इंडिया ने ब्लैक रेवोल्यूशन को कॉइन करा था। तो ऑप्शन सी हो जाएगा आपका correct answer for this particular question. चलो, national rural health mission was launched in, national rural health mission आपका जो है ये कब लॉन्च किया गया था, ये आपसे पूछा गया है। अक्टूबर 2005, अगस्त 2005, अप्रैल 2005 या जुलाई 2005। Yes, national rural health mission okay launch किया गया था भाई प्राइम मिनिस्टर जी के द्वारा। कब ये हमारा किया गया था भाई? ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल, डेट भी याद रखना, ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल 2005 को, ठीक है, याद रहेगा। ये मेन चीज इसका क्या था, ये प्रोवाइड करेगा आपको एक्सेसिबल और affordable and quality health care आपके रूरल पॉपुलेशन में, स्पेशली ये याद रखना, स्पेशली आपके वल्नरेबल ग्रुप्स में, वल्नरेबल ग्रुप्स में।
ये नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, दैट इज अप्रैल 2005 इसका आपका correct answer. Yes, Ladli Lakshmi Yojana has been launched for supporting girls in all religion in caste to their marriage by, yes, Ladli Lakshmi Yojana कौन सी स्टेट के द्वारा अभी हाल ही में लॉन्च करी गई थी, आपसे पूछा गया है, जो आपकी सपोर्ट करता है लड़कियों को सभी धर्मों की, सभी कास्ट की, आप उनकी शादी में, तो ये एमपी गवर्नमेंट ने किया था। क्लियर है, एमपी गवर्नमेंट, ठीक है। चलो आ जाओ next question. Question 18, government has merged Annapurna scheme with, Annapurna scheme जो है इसको अभी मर्ज कर दिया था गवर्नमेंट ने किस स्कीम के साथ? National old age pension scheme, Ujjwala, IRDP या इनमें से कोई भी नहीं है, कोई और स्कीम है सर। यस, पहली चीज अगर अन्नपूर्ण स्कीम की बात करें हम लोग तो ये लॉन्च कब की गई थी, याद रखना है भाई, ठीक है। ये लॉन्च हुई थी हमारी कब, that is on first April, first April 2000 में। क्लियर, 1 अप्रैल 2000 को ये लॉन्च हुई थी। ये आपकी किसके लिए थी अन्नपूर्ण, आपको याद ही होगा, ये दिख रहा होगा, फूड सिक्योरिटी के लिए, फूड सिक्योरिटी के लिए आपका ये लॉन्च किया गया था कि भाई जो मीट रिक्वायरमेंट सीनियर सिटीजन्स हैं उनको एलिजिबल रिमेन अनकवर्ड जो नेशनल ओल्ड है जो पेंशन है, इसके साथ हमने बाद में इसको मर्ज कर दिया था, दोनों स्कीम्स को मर्ज कर दिया बेटर इंप्लीमेंटेशन के लिए, ठीक है। ये national old age scheme pension scheme जो है इनको मर्ज कर दिया दोनों को साथ में। क्लियर, ये आपने याद रखना है फूड सिक्योरिटी के लिए, और ये रिक्वायरमेंट है जो सीनियर सिटीजन्स के लिए, उनके लिए एलिजिबल सीनियर सिटीजन्स, ठीक है। तो चलो आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं भाई। National electricity policy envisages elimination of power shortage, ठीक है, पावर शॉर्टेज को एलिमिनेट कर दिया था 2012 में, कितनी इलेक्ट्रिसिटी को ऐड करने के बाद, पचास हजार मेगावाट, पचहत्तर हजार मेगावाट, एक लाख मेगावाट या एक लाख पच्चीस हजार मेगावाट। यस, तो भाई जब इलेक्ट्रिसिटी की शॉर्टेज थी तो हमने ऐड ऑन किया था 1 लाख मेगावाट्स की इलेक्ट्रिसिटी, तब जाके शॉर्टेज खत्म हुई थी, ठीक है। चलो आ जाओ। For international money transfer which of Indian public sector bank has signed MOU with MoneyGram company of America? Yes, जब भी हम लोग क्या इंटरनेशनली मनी ट्रांसफर करते हैं तो आपको क्या करना पड़ता है भाई, मनी ट्रांसफ़र जब करते हैं इंटरनेशनली, अभी हाल ही में हमारे इंडियन एक पब्लिक सेक्टर बैंक है, इसने अभी अभी एमओयू साइन करा है, ठीक है। ये आपका रख लो कोई एक्स बैंक, ओके, ये है कोई आपका एक्स बैंक, इसने साइन करा क्या एमओयू, किसके साथ, MoneyGram, okay, MoneyGram company जो है आपकी किसकी, अमेरिका की।
तो वो कौन सा बैंक है ये आपसे पूछा गया है। एसबीआई है, बैंक ऑफ बड़ौदा है, पंजाब नेशनल बैंक है या सेंट्रल नेशनल बैंक है? तो ये है आपका पीएनबी, ठीक है। पीएनबी ने एमओयू साइन करा था, तो ऑप्शन सी। तो ये जो आपका एक्स बैंक है ये कौन सा हो गया आपका पीएनबी बैंक, ठीक है। इसने अभी हाल ही में साइन करा है एमओयू किसके साथ? मनीग्राम, जो आपका किसका कहाँ का है भाई? अमेरिकन कंपनी है, ठीक है भाई, क्लियर। तो ये था भाई आज का हमारा session on important, most important 20 questions of economy, ठीक है। आई होप सो आपकी रिवीजन अच्छे से हुई होगी। uh, ऐसे ही एमसीक्यू से ही अब रिवीजन करो, अब थॉरली पढ़ने का कोई फायदा नहीं, नई, नया कंसेप्ट उठाने का कोई फायदा नहीं है। आज ही आफ्टर uh, इसके इस सेशन के बाद हम लोग 3-4 सेशन और लेने वाले हैं। 3 तो आपके मॉक टेस्ट होंगे, एक सेशन आपका नाइट में होगा जो जम्मू एंड कश्मीर के रिलेटेड करंट अफेयर्स होगी, ठीक है। तो कास्ट अकाउंटिंग का लेक्चर आएगा हमारा मॉक टेस्ट जो आपका 6 रहने वाला है, ये आपको 4 बजे मिलेगा देखने को, अटेंड कर लीजिएगा इसको भी, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ आपके अकाउंटेंसी के पोर्शन की कास्ट अकाउंटिंग के हम लोग 20 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे भाई आज सवा छः बजे, ठीक है, 6:15 पे हम लोग डिस्कस करने वाले हैं जनरल इंग्लिश का एमसीक्यू, ठीक है। मॉक टेस्ट 7 होगा, इसमें हम लोग इंग्लिश के टॉप 50 एमसीक्यूज, ये आपका मैराथन समझ लो, सारे के सारे टॉपिक्स के 50 एमसीक्यूज हम लोग इसमें डिस्कस करेंगे, ठीक है भाई। इस लेक्चर की पीडीएफ भी आपको यहाँ मिल जाएगी और हमारे मॉक टेस्ट का आपको पता ही है, एक दिन पहले मैं अपलोड कर देता हूँ हमारे टेलीग्राम चैनल पे, आप लोग घर पे प्रैक्टिस करते हैं, नेक्स्ट डे आके हम लोग साथ में डिस्कस करते हैं मॉक टेस्ट को। क्लियर है भाई? चलो मिलते हैं अगले सेशन में। अगर चैनल पे नए हो तो भाई सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जाते जाते ये बेल आइकॉन भी दबा देना। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, वीडियो पसंद ना आई हो तो डिसलाइक करके एक बार बता जरूर देना कि भाई आपको वीडियो क्यों पसंद नहीं आई, ठीक है। तो चलो भाई तब तक पढ़ते रहो, खुश रहो, God bless you, keep learning, keep sharing.